चिन्दवाडा में कमलनाज जपा रहे राम नाम चार करोड 31 लाग राम नाम आयोध्या भेजने की तैयारी नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं दा खबरदार नियूज तो चली बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर 21 दिवसी श्री राम महतसब चल रहा कॉंग्रेस के शीर शनेतरत्व ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा समारो का नियोता ठुकरा दिया है मगर कॉंग्रेस के वरिष्ठ नेता और मध्यप्रदेश के पूर मुख्यमंत्री कमलनाथ चिंदवाडा से 4 करोड 31 लाख राम नाम लिखे पत्रक को आयुध्या भेजने की तयारी में है दरसल चिंदवाडा की मारूती नंदन सेवा समीती ने 21 दिनों का श्री राम महत्सब कायोजन किया है समीती के पददिकारी और स्वयम सेवक लोगों को राम नाम का पत्रक बाट रहे है लोगों से कहा जा रहा है कि इस पर 108 बार राम नाम लिखकर उन्हें वापस कर दे चिंदवाडा केस अमरिया स्थित प्रसिध हनुवान मंदिर का प्रबंदन इसी समीती के हाथ में है कमलनात और उनके सांसत बेटे नकुलनात इस समीती के संरक्षक है मंदिर भी कमलनात नहीं बनवाया है समीती की कोशिश है कि राम नाम केस रिकॉर्ड संग्रह को प्राण प्रतिष्ठा उतसफ के दौरान ही आयोध्या पहुचाया जाए एक्सपर्ट का कहना है कि कमलनात इसके जरीए क्या हासिल करना चाहते है ये वही बैतर बता सकते है लेकिन मौझूदा हालात को देखते हुए ये आयोजन कॉंग्रेस की रिती नीती से मेल नहीं खा रहा है वही समीती के पतादिकारियों का कहना है कि ये कोई राजनीतिक आयोजन नहीं है इस आयोजन को सियासी चश्मे से नहीं देखा जाना चाहिए तीन चर्णों में श्री राम महत्सव का आयोजन मारूती नंदन सेवा समिती ने तीन चर्णों में एक दिवसिय श्री राम महत्सव का आयोजन किया है चार जन्वरी से राम नाम लेखन का काम शुरू किया गया है जो 21 जन्वरी तक चलेगा कॉंग्रेस के धर्मस्वे प्रकोष्ट के जिला अध्यक्षर मारूती नंदन सेवा समिती के सैयोजक आनंद बक्षी ने कहा अयोद्या में राम मंदर सनातन धर्म की आस्था का प्रतीक है राम हिंदो के आदर्श है पांसो साल बाद भवे मंदर में श्री राम की प्राण प्रसिष्टा होने जा रही है इस मौके के संस्था के संरक्षक पूर्मुख्यमंत्री कमलनाथ और सांसत नकुलनाथ की फ्रेणा से राम नाम लेखन का काम समीती ने शुरू किया है लोगों के भी चार लाग पत्रक बाटे जाएंगे चिंदवाडा और पांडूर्णा जिले के हर ब्लॉक के दस हजार कारिकरताओं को जिर्मेदारी सौपी गई है इन पत्रकों पर भक्तों को लाल सियाही से 108 बार राम नाम लिखना है इस मान से 4 लाग पत्रकों के जरीए 4 करोण 31 लाग बार राम नाम लिखने का लक्षय तैह हुआ है बक्षी के मताबिक 11 जनवरी से 14 जनवरी तक 11111 राम नाम जब कारिकरम का भी आयोजन किया गया है 15 जनवरी, 17 जनवरी तक महिलाओं के विभिन कारिक्रम आयोजित किये गए बसों से अयोध्या भेजे जाएंगे राम नाम पत्रक आनत बक्षी का कहना है कि 21 जनवरी को इन पत्रकों को ब्लॉक सतर पर एकटा किया जाएगा इसके बाद पत्रकों की यात्रा निकाली जाएगी 22 जनवरी को आयोध्या में राम लला की प्राण पत्रकों को रखा जाएगा यहां तीन दिवसी वैदिक अनुष्ठान किया जाएगा बक्षी के मताबिक सरकार ने 22 जनवरी को गयर आमंतृत भक्तों के लिए योध्या में प्रवेश की मना ही की है इसलिए प्रतिवंद खुलने का इंतिजार होगा योध्या में आवजाही की अनुमती मिलते ही इन पत्रकों को योध्या रवाना कर दिया जाएगा महापूजन अर्चन के बाद इन्हें राम नाम बैंक में जमा किया जाएगा आयोध्या को कहना है अब हर भक्तो इस अफसर पर आयोध्या नहीं जा सकता इससे कोशिश है कि राम नाम लिखे पत्रकों की जरीए भक्तों की भावना आयोध्या पहुच जाए अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशन्स आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं झाल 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 झाल